गौर्मेंट कॉलिज दर्वार पिट्रोल पम की पास देर रात को हुए दर्दनाक हाथसे में आटो चालक की मौत हो गई लोडिंग बाहन और आटो की जोरदार बिटन्त हो गई हाथसे में आटो का अगला हिस्सा पूरी तरह से शर्तिक रस्त हो गया और आटो की अंदर ही चालक फस गया काफी मशक्कत के बाद आटो चालक को बाहर निकाला गया और गंबीर का रावस्ता में तुरंत पास के अंबियस अस्पताल ले जाए गया लेकिन दम तोड़ दिया गया मृतक 28 वर्ष के राम मेना रामदास नगर का निवासी था राम मेना इसी लाके में आटो चलाता था देर रात को लोडिंग वा तेज रफतार से आरे लोडिंग वान की आटो से चोरदार विडंत हो गई हादसे के बाद काफी लोगों की भीड लग गई थी अंबियस अस्पताल की मोर्चारी में रखवाए गए मृतक राम मेना के सब का पोश्टमाटम करवाया फिलाल नया पुड़ा थाना पुलिस पुड़े मामले की जाच कर रही है इसकी मुर्थी हो गई है आप वह स्माणा परवाद है लास परीजयनों को सुपर्ट करती ने मोके पर मतलब मुश्की गाड़ी को सीच करके थाने पर लेकर कर आगे और चालक अभी नहीं मिला उसके भी लगी है चालक के में जातक सुने माय उसके भी लगी है प्रात्वी उप्चार करवारा करें